सुबह का चार बज रहा था और हमें जाना था बिरयानी खाने। जी हाँ, आपको भी सुनकर अजीब लग रहा होगा, सुबह सुबह बिरयानी खाने कौन जाता है। मुझे भी सुनकर पहले ऐसे ही लगा था। और सुबह की नींद तो इतनी प्यारी होती है, उठने का बिल्कुल भी मन नहीं करता है। बट मैंने भी ठान लिया था कि मुझे कैसे भी उठना है और मैं उठ गई थी। मुझे खुद पे भरोसा नहीं होता कि मैं उतना सुबह कैसे उठ गई, बट क्या करें, जाना था तो उठना पड़ा। मैं जा रही थी hoskote, जो कि Bangalore में है। काफ़ी सुना था मैंने इस जगह के बारे में। यहाँ पे Donne biriyani मिलती है जो कि काफ़ी फेमस है और ये शॉप सुबह साढ़े पाँच बजे ही खुल जाती है। काफ़ी लंबी लाइन भी लगी रहती है। तो मैंने सोचा चलो एक्सप्लोर करते हैं, कैसा है कैसा नहीं है, क्या सुबह सुबह जाना सच में वर्थ है भी या नहीं। तो ये हमारे लोकेशन से 44 किलोमीटर की डिस्टेंस पर थी और हम निकल चुके थे बाइक राइड करके। सुबह का टाइम था तो ठंडी ठंडी हवा चल रही थी तो काफ़ी मज़ा आ रहा था। दो घंटे लगे हमें पहुंचने में। पहुंचते ही जैसे ही अंदर गए, ऐसा लग रहा था हम तो किसी शादी के पंडाल में आ गए हैं। ये तो पूरा लग रहा था पंडाल से घिरा हुआ है, ऐसा लग रहा था। अंदर जाते ही काफ़ी क्राउड थी, काफ़ी ज़्यादा लोग आए थे, बहुत ज़्यादा भीड़ थी तो हमें बैठने को तो सीट नहीं मिला, तो हम खड़े खड़े ही खा लिए। अंदर गई तो देखी काफ़ी बड़े बड़े बर्तनों में इतने सारे बिरयानी रखा हुआ है। तो गर्मा गर्म बिरयानी देखकर तो मेरे मुंह से पानी आ रहा था। और मैंने सोचा भी नहीं था कि मैं इतना सुबह बिरयानी खा पाऊंगी। मैं जा तो रही थी बट मुझे लग नहीं रहा था कि मैं खा पाऊंगी, बट ऐसा कुछ नहीं है। जाते ही बहुत ज़्यादा भूख तो लगी गई थी और गर्मा गर्म खा के बहुत ही ज़्यादा मज़ा आया। काफ़ी tasty है, जाने का कुछ तो फ़ायदा हुआ। आप लोग भी Bangalore से हैं तो ज़रूर कभी ट्राई कीजिएगा। टाटा बाय बाय, फिर मिलेंगे नेक्स्ट Vlog के साथ।